माघ मकर गत रवि जब होई, तीरथपति आव सब कोई। देव तनुज किन्नर नर श्रेणी, सादर मज्जई सकल त्रिवेणी। राधे राधे। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आप लोगों को कथा सुनाने जा रही हूँ मकर संक्रांति के दिन। इस कथा को सुनने से, कहने से सुनाने वाले और सुनने वाले दोनों को ही पुण्य फल की प्राप्ति होती है। भगवती गंगा का पाताल लोक में प्रवेश कर सगर पुत्रों का उद्धार करना। श्री महादेव जी बोलते हैं, हे महामुने, भगवती गंगा समुद्र के साथ संयुक्त हो विवर से होकर के अत्यंत प्रसन्नता पूर्वक पाताल को पहुंच करके कपिल मुनि के निकट गईं। ततः सा सिंधुना संग समवाप्य महामुने परम मोदमापन्ना विवरम समुपेत्य च। कपिल मुनि ने देवता आदि के लिए भी दुर्लभ गंगा जी को संसार के सौभाग्य से आई जान करके उनकी पाद्य आदि से पूजा की। उन महामुनि से सम्यक रूप से पूजित होकर के भगवती माँ गंगा ने कहा, हे मुने, शीघ्र बताइए कि भस्म रूपी सगर पुत्र कहाँ हैं? तब मुनि उन्हें सगर पुत्रों को दिखलाते हैं। गंगा जी ने भी उन भस्म को देख करके क्षण भर में अपने में समाहित कर लिया। नदियों में श्रेष्ठ त्रैलोक्य गामिनी गंगा भस्मसात किए गए उन सगर पुत्रों को वेग पूर्वक सभी ओर से बहा ले गईं। उसी क्षण सगर पुत्र दिव्य रूप धारी हो करके अलौकिक रथ में आरूढ़ हो ब्रह्मलोक को चले गए। अपने पितरों के उद्धार को देख करके राजा भगीरथ परम प्रसन्न हो जय माँ गंगे, जय माँ गंगे, जय माँ गंगे ऐसे स्तुति करते हुए रथ में नृत्य करने लगे। राजाओं द्वारा वंदित मध्यकालीन सूर्य के समान तेजस्वी रोमांचित शरीर वाले राजा ने महान शब्द करने वाले शंख को बजाया। उस ध्वनि को सुनकर के महान वेग का आश्रय लेकर के माँ गंगा विवर द्वार से सगर पुत्रों की भस्म को मृत्यु लोक में ले आई। उनकी एक अत्यंत निर्मल धारा पाताल में ही स्थिर रह गई, जो भोगवती नाम से प्रसिद्ध है और समस्त लोगों के लिए फलदायिनी है। हे मुने, वह भगवती गंगा करुणामयी होकर के धीरे धीरे जल में समाविष्ट हो गई, जहां सैकड़ों हजार ब्रह्मांड प्रकाशित होते रहते हैं। प्रसन्न मन वाले राजा भगीरथ भी सागर गामिनी गंगा का पूजन कर रहे हैं और उन्हें प्रणाम कर अपने नगर को चले आए। भगवान विष्णु के शरीर में निवास करने वाली भगवती गंगा सभी प्राणियों के कल्याण के लिए इस प्रकार पृथ्वी पर आई।
च इदम पुण्यम आख्यानम गंगा अवतरणम छितो पठेद्वा पाठेद्वा अपि तस्य मुक्तिम करे स्थिता। गंगा के पृथ्वी पर अवतरण की इस पुण्यमयी कथा को जो कोई भी पढ़ता है, सुनता है, सुनाता है, उसकी मुक्ति उसके हाथों में रहती है, उसकी आयु और कीर्ति की वृद्धि होती है, सर्वत्र उसे सुख की प्राप्ति होती है और इस संपूर्ण पृथ्वी लोक पर सब प्रकार से मंगल होता है। पितृ श्राद्ध के दिन भक्ति पूर्वक जो ब्राह्मणों के सानिध्य में इसका पाठ करता है, उसके पापी पितर भी तृप्त होकर परम गति को प्राप्त करते हैं। ekadashi के दिन जो मनुष्य संयत होकर के भक्ति पूर्वक इस कथा को सुनता है, गंगा जी की कृपा से उसको सभी प्रकार की सिद्धियां प्राप्त होती हैं। उसके पुत्र, स्त्री, परिवार संबंधी सुख की अतुलनीय वृद्धि होती है। देवी की कृपा से उनका गृहस्थ आश्रम लक्ष्मी संपन्न हो जाता है। भगवान शंकर कहते हैं, हे महामुने, इस पुण्यमय आख्यान का जो काशी में विधि पूर्वक पाठ करता है अथवा सुनता है अथवा सुनाता है, वह संसार को मोक्ष प्रदान करने वाले साक्षात विश्वनाथ के समान हो जाता है। उसके दर्शन मात्र से पापी घोर पातकों से मुक्त हो जाता है। संक्रांति या पूर्णिमा तिथि पर जो इस उत्तम आख्यान का पाठ करता है, वह अश्वमेघ यज्ञ के फल आदि को प्राप्त करता है। गंगा के किनारे जाकर जो स्नान करके विधि पूर्वक इस कथा को सुनता है, उसके समान पृथ्वी पर दूसरा कोई नहीं होता है। यह उत्तम आख्यान लिखित रूप में जिसके घर में स्थित रहता है, उस पर दुर्भाग्य या शत्रु का कोई प्रभाव नहीं होता है। उसे आजन्म गंगा स्नान का फल प्राप्त होता है। उसे न तो कोई ग्रह पीड़ा होती है और न ही बंधु बांधवों का वियोग होता है और न ही उसे रोगों से कष्ट होता है, न ही शत्रुओं का भय होता है। हे महामुने, गंगा के समान दूसरा कोई तीर्थ नहीं है इस पृथ्वी पर, इसलिए उनका आख्यान अत्यंत पुण्यमय कहा गया है। माँ गंगा की जय हो, भगवान शंकर की जय हो, सभी भक्तों की जय हो, जय हो। आशा करती हूँ कि आप लोगों को यह कथा अच्छी लगी होगी। यदि आप लोगों को यह कथा अच्छी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। आज मैं आप लोगों को कथा सुनाने जा रही हूँ, बड़ी सुंदर और रोचक कथा है, गरीबों को दान देने की महिमा।
गुजरात की प्रसिद्ध राजमाता मीलन देवी बड़ी उदार महिला थीं। वे सवा करोड़ सोने की मोहरें लेकर के सोमनाथ मंदिर का दर्शन करने गईं। वहां जाकर के उन्होंने स्वर्ण का तुलादान आदि किए। माता की यात्रा के पुण्य प्रसंग में पुत्र राजा सिद्धराज ने प्रजा का लाखों रुपए का लगान माफ कर दिया। इससे मीलन देवी के मन में यह अभिमान आ गया कि मेरे समान दान करने वाला संसार में कोई दूसरी स्त्री नहीं है। रात्रि को भगवान सोमनाथ ने स्वप्न में कहा कि मेरे मंदिर में एक बहुत गरीब स्त्री यात्रा करने आई है, तो उससे उसका कुछ पुण्य मांग ले। सवेरे मिलन देवी ने सोचा कि इसमें कौन सी बड़ी बात है, रुपए दे करके पुण्य ले लूंगी। राजस्थान से राजमाता ने उस गरीब स्त्री की खोज में आदमी भेजे। वे लोग यात्रा में आई हुई एक गरीब ब्राह्मण स्त्री को लेकर आए। राजमाता ने उससे पूछा कि तुम अपना पुण्य मुझे दे दो, बदले में अपनी इच्छा के अनुरूप धन ले लो। पर उसने किसी तरह से वह स्वीकार नहीं किया। राजमाता ने कहा कि तुमने ऐसा क्या पुण्य किया है, मुझे बताओ तो सही। तब ब्राह्मणी ने कहा कि मैं घर से निकल करके सैकड़ों गांव में भीख मांगती हूँ, यहाँ तक पहुंची हुई हूँ। कल तीर्थ यात्रा का उपवास था, आज किसी पुण्य आत्मा ने मुझे तेरे जैसा बिना नमक का थोड़ा सा सत्तू दिया है। उसके आधे हिस्से से मैंने भगवान सोमेश्वर की पूजा की है, आधे में से आधा एक अतिथि को दिया है, शेष बचे हुए से मैंने पारण किया है। मेरा पुण्य ही क्या है? आप बड़ी पुण्यवती हैं, आपके पिता हैं, भाई हैं, स्वामी हैं, पुत्र सभी राजा हैं। यात्रा की खुशी में अपने प्रजा का लगान माफ करवा दिया है। सवा करोड़ मोहरे से भगवान शंकर की पूजा की है। इतना बड़ा पुण्य करने वाली आप मेरा अल्प सा दिखने वाला पुण्य क्यों मांग रही हैं? मुझ पर नाराज न हो तो मैं कुछ आपकी सेवा में निवेदन करूं। राजमाता ने वैसा विश्वास दिलाया। ब्राह्मणी ने कहा कि मैंने सुना है कि संपत्ति होने पर भी नियमों का पालन करना, शक्ति होने पर भी सहन करना, दरिद्र होकर भी दान करना, यह अक्षय पुण्यप्रद होता है। ब्राह्मणी की इन बातों से राजमाता मिलन देवी का अभिमान नष्ट हो गया और उन्होंने विश्वास किया कि भगवान शंकर ने ही कृपा करके ब्राह्मणी को भेजा है। इस प्रकार से यह पुण्यमयी कथा मैंने आप लोगों को सुनाई है। इस कथा का यह अर्थ है कि दान जब करें तो अभिमान न रखें कि मैंने इतना दान किया या इतना दान किया, बल्कि यह सोचें कि आज मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ है कि यथाशक्ति मैं दान कर सकूं। आशा करती हूँ कि आप लोगों को यह कथा अच्छी लगी होगी। इस कथा को अपने मित्रों में, दोस्तों में, रिश्तेदारों में, जानने वालों में अवश्य ही शेयर करें, जिससे कि उन्हें भी इस पुण्यदायिनी कथा का श्रवण कर सकें और पुण्य फल को प्राप्त कर सकें। नए साल की शुरुआत में पहला बड़ा पर्व मकर संक्रांति का आता है। हिंदू धर्म में इस दिन का विशेष महत्व है। इस दिन गंगा स्नान किया जाता है और गंगा जी के किनारे ही दान पुण्य किए जाते हैं, जिसका पुण्य फल दोगुनी मात्रा में मिलती है। इसलिए कहा जाता है कि मकर संक्रांति के दिन संगम स्नान करने जाएं, बनारस में गंगा स्नान करने जाएं अथवा किसी भी गंगा तट पर, नर्मदा नदी के तट पर, इन प्रसिद्ध जो नदियां हैं इनमें स्नान करने के बाद में वहीं उसी नदी के किनारे ही किसी ब्राह्मण को भोजन कराकर, उसे गर्म वस्त्र देकर, अच्छा भोजन कराकर, दक्षिणा देकर के, पैर छू करके कोई इस कार्य को भी कर ले तो भी उसे अत्यधिक पुण्य फल की प्राप्ति होती है। इस त्योहार को कई नामों से जाना जाता है। कहीं पर इस त्योहार को खिचड़ी कहा जाता है तो किसी जगह पर उत्तरायण कहा जाता है और किसी जगह पर पोंगल नाम से इस त्योहार को मनाया जाता है। इस दिन सूर्य भगवान मकर राशि में प्रवेश करते हैं। आइए जानते हैं नए साल में मकर संक्रांति का त्योहार किस दिन पड़ेगी, मकर संक्रांति के शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और इस दिन कौन से कार्य करना शुभ माना जाता है। संवत 2080 पौष शुक्ल पक्ष 15 जनवरी 2024 दिन सोमवार पंचमी तिथि को मकर संक्रांति का पुण्यकाल का त्यौहार मनाया जाएगा। इसी दिन सूर्य भगवान मकर राशि में प्रवेश करेंगे। मकर राशि शनि का राशि होने के कारण इस त्यौहार पर शतभिषा नक्षत्र रहेगा। आठ बजकर के सात मिनट प्रातः, उसके पश्चात सारा दिन पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा। सूर्योदय का समय रहेगा छह बजकर के छप्पन मिनट प्रातः, सूर्यास्त का समय रहेगा पांच बजकर के बत्तीस मिनट सायन। शिशिर ऋतु सूर्य उत्तरायण, जो कि 15 जनवरी 2024 से सूर्य भगवान उत्तरायण हो जाएंगे। मकर संक्रांति का पुण्य काल शुभ मुहूर्त 15 जनवरी प्रातः काल सूर्योदय से लेकर के शाम के पांच बजकर के छियालीस मिनट तक मकर संक्रांति का विशेष पुण्य काल है।
सूर्योदय से लेकर के प्रातः नौ बजकर के सात मिनट तक। स्नान दान का शुभ मुहूर्त है सूर्योदय से पहले और सूर्योदय के बाद सात बजकर के पंद्रह मिनट तक। ज्योतिष के अनुसार साल 2024 में मकर संक्रांति के दिन रवि योग, करण और वरीयमान योग बनेगा। रवि योग प्रातः सात बजे से आरंभ होकर के प्रातः आठ बजे तक रहेगा। इस योग में पूजा पाठ, स्नान दान करने से उसका पुण्य फल दोगुना हो जाता है। शास्त्रों के अनुसार मकर संक्रांति के दिन सूर्य भगवान अपने पुत्र शनि की राशि मकर में प्रवेश करते हैं। मान्यता है कि मकर संक्रांति के दिन पानी में काला तिल और गंगा जल मिलाकर के स्नान करना चाहिए। इस मंत्र को पढ़ना चाहिए। गंगे च यमुने चैव गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी जले अस्मिन् सन्निधिम कुरु। इस मंत्र को पढ़ करके फिर स्नान करना चाहिए। वैसे स्नान का विधान यह होता है कि संक्रांति के दिन सरोवर में या किसी पवित्र स्थान पर जाकर के स्नान करना चाहिए, लेकिन यदि संभव ना हो सके तो आप घर में इस मंत्र को पढ़ करके नहाने वाले जल में गंगा जल मिला करके साथ में काला तिल डाल करके स्नान करना चाहिए। स्नान करने के बाद में सूर्य भगवान को जल दें। जल देने के बाद में तिल, उड़द की दाल, चावल, गुड़, वस्त्र, दक्षिणा, दक्षिणा स्वरूप धन का दान करना चाहिए। खिचड़ी का भोग लगाना चाहिए। उड़द की दाल की खिचड़ी बननी चाहिए और उसका भोग लगाया जाता है। इस दिन जब उड़द की दाल की खिचड़ी बनाई जाती है तो उसमें हल्दी नहीं डाला जाता है। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ क्या करना चाहिए। मकर संक्रांति के दिन गंगा जी में स्नान का बड़ा महत्व है। इस दिन संभव हो तो गंगा जी में स्नान करना चाहिए। सूर्योदय से पहले गंगा स्नान के बाद तांबे के लोटे में गंगा जल या शुद्ध जल में लाल फूल, लाल चंदन डाल करके भगवान सूर्य को अर्घ देना चाहिए। मकर संक्रांति के दिन ऊनी वस्त्र, तेल, तिल, खिचड़ी, गुड़ से बनी हुई चीजें, तिल के लड्डू, गजक, इन चीजों का दान करना चाहिए। मकर संक्रांति पर ब्राह्मणों को भोजन कराना चाहिए।
संभव हो सके तो इस खिचड़ी को जो कि आपने घर में बनाया है, इसे भी अपने किसी मान्य को या किसी ब्राह्मण को या किसी बड़े बुजुर्ग को अवश्य ही खिलाएं, उनका पैर छुएं, उनका आशीर्वाद लें। आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ कि मकर संक्रांति के पर्व पर किन-किन चीज़ों का दान करना अत्यधिक महत्वपूर्ण माना गया है। इसको दान करने से भगवान श्री हरि विष्णु तो प्रसन्न होते ही हैं, साथ में पितर भी प्रसन्न होते हैं और जिन्हें दान मिलता है, जिन जरूरतमंदों को दान की जाती है, वो जरूरतमंद दान पा करके आशीर्वाद देते हैं और वह आशीर्वाद भी आपको ही प्राप्त होगा। दान के बारे में कहा जाता है कि दान इतने गुप्त रूप से करना चाहिए कि आप दाहिने हाथ से दान करें, लेकिन बाएं हाथ को पता ना चले। यह हमारे शास्त्रों का विधान है कि दान करने के बाद में उसे गाया नहीं जाता है, किसी भी दूसरे को बताया नहीं जाता है। कुछ तिथियां ऐसी होती हैं जिन पर किया गया दान, जिस दिन किया गया दान बहुत पुण्य फलदायिनी और तत्काल पुण्य फल को देने वाली होती हैं, जैसे कि आंवला नवमी, अक्षय तृतीया, यह मकर संक्रांति का त्यौहार। मकर संक्रांति का त्यौहार इस बार पौष माह में पड़ गया है। मकर संक्रांति का त्यौहार कभी माघ माह में आता है और कभी पौष माह में आ जाता है। मकर संक्रांति का त्यौहार तब मनाया जाता है जब मकर राशि में भगवान सूर्य प्रवेश करते हैं। भगवान सूर्य हर महीने एक राशि में प्रवेश करते हैं और एक राशि में पूरे एक महीने तक रहते हैं। कुछ राशियां ऐसी होती हैं जिनमें प्रवेश करने पर संक्रांति का त्यौहार मनाया जाता है, जिसमें कि सबसे उत्तम और सबसे बड़ा त्यौहार मकर राशि में प्रवेश करने पर मनाया जाता है। उसके तीन कारण हैं। सबसे पहले सूर्य भगवान मकर राशि में प्रवेश करते हैं, जो कि उनके पुत्र की राशि है शनि राशि। शनि की राशि मकर। कहा जाता है कि इस दिन भगवान सूर्य अपने पुत्र के घर जाते हैं। दूसरा कारण, सूर्य भगवान दक्षिणायन से उत्तरायण होते हैं, इसलिए भी यह दिन और शुभ हो जाता है। तीसरा कारण, कहा जाता है कि देवताओं के जागने के दिन आरंभ हो जाते हैं।
क्योंकि इसी दिन से सारे शुभ कार्य आरंभ हो जाते हैं। इसलिए मकर संक्रांति का त्यौहार अत्यधिक पुण्य फलदायिनी और बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है हमारे पूरे भारतवर्ष में। मकर संक्रांति का त्यौहार पूरे भारतवर्ष में बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन गंगा स्नान करना, किसी भी तीर्थ स्थान में स्नान करना, दान करना, ब्राह्मणों को भोजन कराना, जरूरतमंदों को दान करना, यथाशक्ति दान करना, खिचड़ी का दान करना और साथ में स्वयं भी अपने घर में भी खिचड़ी ही बनाई जाती है इस दिन और खिचड़ी ही खाई जाती है। खिचड़ी का विशेष महत्व माना गया है क्योंकि उड़द की दाल जो कि इसी मौसम में नई फसल तैयार होती है, इसलिए उड़द की दाल का दान हमारे यहाँ कोई भी फसल जब तैयार होता है तो उसका त्यौहार के रूप में मनाया जाता है। जो भी किसान परिवार हैं वह दाल जब तैयार होता है तो दाल को वो त्यौहार के रूप में मनाते हैं। जब नया चावल आता है तो नए चावल की पूजा होती है। करवा चौथ पर नए चावल की पूजा होती है। इस तरह से हमारे देश में जो किसान लोग हैं वह अनादिकाल से सारे फसलों के जब नए फसल होते हैं तो नए फसल के होने पर वो त्यौहार मनाते हैं। पंजाब में बहुत सारी चीज़ें इस समय नई नई होती हैं, जैसे कि भुट्टा, उड़द की दाल, चना, जो भी इस समय सरसों, जो भी इस समय की नई फसल होती है उसको फसल को वो लोहड़ी के रूप में त्यौहार को मनाते हैं। वहाँ पर इसी त्यौहार को लोहड़ी के रूप में मनाया जाता है और भारत के अन्य हिस्सों में पोंगल के नाम से इस त्यौहार को मनाते हैं। खिचड़ी का दान किया जाता है। खिचड़ी अपने घर में भी बनाई जाती है और खिचड़ी जो भी ब्राह्मण हो उन्हें बुला करके बनाकर खिचड़ी खिलाया भी जाता है, इसका भी विधान है। खिचड़ी के त्यौहार में उड़द की दाल की खिचड़ी बनाई जाती है, पापड़ है, दही है, तिल के लड्डू हैं, तिलवा है, आंवले का अचार है, नींबू का अचार है, दही बड़ा है, ये सब चीज़ें बनाई जाती हैं और खाई जाती हैं। खिचड़ी के दिन सबसे पहले अपने घर में खिचड़ी बनाई जाती है, खिचड़ी का दान निकाला जाता है और कोई ब्राह्मण या कोई गरीब इंसान मिले तो उसे ये जो चीज़ आप अपने लिए बना रहे हैं, जो आप स्वयं ग्रहण करेंगे, उसमें से एक थाली निकाल करके उस व्यक्ति को खिलाना चाहिए। यह भी अत्यंत पुण्यमय कार्य माना जाता है।
अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि क्या-क्या दान करना चाहिए जो कि बहुत अधिक पुण्य फलदायी माना गया है। साथ में एक गुप्त दान जिसको करने से विवाह में आ रही देरी या दिक्कतें जो हो रही हैं उससे संबंधित जो भी दिक्कत है उस समस्या का समाधान होता है। घर वर सभी अच्छे मिलते हैं, चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो। मकर संक्रांति के त्योहार पर आप सभी कुछ दान कर सकते हैं। कारण यह है कि हमारे यहाँ तुलसीदास जी ने कहा है कि दान सर्वोपरि है। इस कलयुग में दान और राम नाम यह दोनों सर्वोपरि बताया है। कलयुग में नाम आधारा, कलयुग में दान सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, चाहे वह किसी रूप में ही क्यों न दिया गया हो। दान देना सर्वोत्तम माना गया है कलयुग में। दान स्वरूप चूंकि सर्दी का समय है इसलिए दान में आप कंबल, ऊनी वस्त्र, मोजे दान कर सकते हैं। छाता, जूता, चप्पल दान किया जाता है। अन्न के रूप में तिल के लड्डू, लाई के लड्डू, खीर, तिल के लड्डू, लाई के लड्डू, गजक, मूंगफली की पट्टी, चूड़ा के लड्डू, इस तरह के बहुत सारे लड्डू इस वक्त मिलते हैं। रामदाना का लड्डू, ये सारे लड्डू आप दान में करें। खिचड़ी का दान करें। खिचड़ी में उड़द की दाल और चावल मिला करके खिचड़ी बनाई जाती है। सूखा खिचड़ी भी और जो खिचड़ी बनाकर खाते हैं वह खिचड़ी भी, तो सूखा खिचड़ी वह दान करें। इस तरह से मैंने आपको दान बताया। अब मैं आपको बता रही हूँ गुप्त दान किस प्रकार से करें। जब भी आप किसी तीर्थ स्थान पर स्नान करने के लिए जाएं तो डुबकी लगाई जाती है गंगा जी में या किसी भी तीर्थ स्थान में जाया जाता है तो वहां पर डुबकी लगाकर स्नान करते हैं। डुबकी लगाने का मतलब ये होता है कि नाक बंद करके आप अपने सिर को भी पानी में भिगोते हैं। यह डुबकी 3 बार, 5 बार, 7 बार लगाई जाती है। आप जब भी किसी तीर्थ स्थान पर जाएं स्नान करने के लिए तो अपने साथ में सोने की कोई एक चीज जरूर लेकर जाएं। सोना का दान सबसे ज्यादा सुंदर और महत्वपूर्ण माना गया है। सोना आप लेकर जाएं, अपनी मुट्ठी में रखें। स्त्रियां हो तो अपने बाईं मुट्ठी में रखें, पुरुष हैं तो अपने दाहिने मुट्ठी में रखें। और जब डुबकी लगाएं उसके बाद जब आखिरी डुबकी हो, आप 3 डुबकी लगा रहे हैं, 5 डुबकी लगा रहे हैं, 7 डुबकी लगा रहे हैं, यह आपके ऊपर है। तो जब आप आखिरी डुबकी लगाएं तब उस सोने को गंगा जी में ही छोड़ दें।
उसके बाद आप ऊपर आ जाएं, गंगा स्नान करके आप बाहर आ जाएं। सोना छोड़ने के बाद फिर डुबकी ना लगाएं, इस बात का ध्यान रखें। इसके बाद आप गंगा जी से बाहर आ जाएं, अपने साफ वस्त्र को पहने, वहां जो भी आपको दान पुण्य करना है वह करें और करके अपने घर आ जाएं। लेकिन यह जो आपने सोना दान किया है इसको गुप्त रूप से दान करें, किसी को भी ना बताएं। इससे आपको बहुत फायदा होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। आपके रुके हुए सारे काम बनेंगे, बिजनेस आपका रुका हुआ तो वह बढ़ जाएगा। किसी भी तरह का जीवन में कोई भी परेशानी है तो वह परेशानी से आपको, उस परेशानी से आपको मुक्ति मिलेगी। जब आप डालें तब गंगा माँ से प्रार्थना करें, आप एकदम मन से भाव से यह सोच कर डालें कि माँ गंगा मेरी प्रार्थना को सुन रही हैं, वो हैं और वो मेरी बात को सुन रही हैं। इस तरह से हाथ जोड़ करके माँ गंगा से प्रार्थना करें। डुबकी लगाने के बाद जब आप बाहर निकले तो उसी समय उस जगह पर खड़े होकर के, गंगा जी के अंदर ही खड़े होकर के हाथ जोड़ करके माँ गंगा से आप प्रार्थना करें कि हे माँ गंगे, मेरी यह समस्या है, मेरे जीवन की इस कठिन समस्या को आप दूर करें, मेरी सहायता करें, मैं इस कार्य में सफलता प्राप्त करूं। जो भी आपका कार्य हो उस कार्य को माँ गंगा से बोल दें और बोलें कि हे माँ, मैं बहुत ज़्यादा तो काबिल नहीं हूँ, यथाशक्ति यह चीज़ मैंने दान स्वरूप डाली है। यह बात आप माँ गंगा से कहें, किसी व्यक्ति से ना कहें। उसे आप स्वीकार करें और मेरी मनोकामनाओं की पूर्ति करें। ऐसा कह करके माँ गंगा को समर्पित करके आप अपने घर आएं। ऐसा कह करके आप गंगा जी से बाहर निकलें और फिर गंगा जी को नमस्कार करें। बाहर निकल करके फिर गंगा माँ को नमस्कार करें। ध्यान रखें, आपका भाव यह होना चाहिए कि स्वयं साक्षात गंगा माँ मेरी बात को सुन रही हैं। ऐसा भाव रख करके आप अपनी बात वहां कह करके बाहर निकलें। फिर बाहर निकल करके फिर गंगा माँ को प्रणाम करें। फिर अपना वस्त्र, स्वच्छ वस्त्र को पहन करके फिर उस जगह पर जो भी आपको दान दक्षिणा पुण्य करना है, जो भी निमित्त आप गए हैं वह कार्य करके अपने घर को वापस आएं। आशा करती हूँ कि आप लोगों को यह जानकारी अच्छी लगी होगी। आप लोगों को यह जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन अवश्य ही दबाइएगा। सविधि सीता सीत नीर नहाने, देह दान में सुर सन्माने।
विधि पूर्वक गंगा यमुना के श्वेत और श्याम जल में भरत जी स्नान करते हैं और दान देकर ब्राह्मणों का सम्मान करते हैं। देखत श्यामल धवल हलोरे, पुलक शरीर भरत कर जोरे। सकल काम प्रद तीरथ राऊं, वेद विदित जग प्रगट प्रभाऊं। श्याम और सफेद यमुना जी और गंगा जी की लहरों को देखकर भरत जी का शरीर पुलकित हो उठा और उन्होंने हाथ जोड़कर कहा, हे तीर्थराज, आप समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाले हैं। आपका प्रभाव वेदों में प्रसिद्ध है और संसार में प्रकट है। ये पुण्य फल जो कि स्वयं तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में व्याख्या किया है, तीर्थ में स्नान करने का महत्व। मकर संक्रांति के दिन तीर्थ में अवश्य ही स्नान करना चाहिए। एक और वर्णन मिलता है महाभारत काल का, जिसमें यह प्रसंग है कि स्वयं भीष्म पितामह जो कि बाणों के सैया पर लेटे होते हैं, उनसे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि अब आप मोक्ष को प्राप्त करें, क्योंकि कब तक आप इस बाणों के सैया पर लेटे रहेंगे। तब भीष्म पितामह कहते हैं भगवान श्री कृष्ण से कि जब सूर्य भगवान उत्तरायण हो जाएंगे तब मैं इस शरीर का त्याग करूंगा। वह वही दिन है जिसे कि मकर संक्रांति कहा जाता है। उस दिन सूर्य भगवान मकर राशि में प्रवेश करते हैं और उस दिन से सूर्य भगवान उत्तरायण हो जाते हैं। यह तो मैंने आपको पौराणिक प्रमाण दिए हैं कि मकर संक्रांति का कितना महत्व बताया गया है हमारे धर्म ग्रंथों में, शास्त्रों में। मकर संक्रांति के दिन तीर्थ स्नान करना चाहिए, यथाशक्ति दान देना चाहिए और इस दिन के किए हुए यह दोनों ही कार्य आपके जीवन को बदलता है, साथ में आपके पूर्वजों का भी जीवन जो किसी भी योनि में हो उन्हें भी मोक्ष प्रदान करता है। इसलिए इस दिन यह दोनों ही कार्य अवश्य ही करने चाहिए। अब मैं आप लोगों को बताने जा रही हूं कि दान में किन-किन चीजों का दान अवश्य ही करनी चाहिए और किन दो चीजों का दान नहीं करना चाहिए। सबसे पहले बताती हूं कि क्या दान करना चाहिए। तिल का दान। तिल में सूखा तिल का दान नहीं किया जाता है। तिल से निर्मित मीठे वस्तुओं का दान किया जाता है, जैसे तिल के लड्डू, मूंगफली का बना हुआ मीठा, गजक। तिल से चाहे वो सफेद तिल हो अथवा वो काला तिल हो।
यदि आप नहीं खरीद सकते हैं तो अपने घर में बनाएं, काले तिल के लड्डू बना लें, सफ़ेद तिल के लड्डू बना लें, ये भी आप कर सकते हैं, लेकिन सूखा तिल का दान नहीं किया जाता है, इस बात का ध्यान रखना है। गुड़ का दान बहुत ही महत्व माना गया है, गुड़ का दान अवश्य ही करना चाहिए। कहा जाता है दानों में भी महादान अनाज का दान माना गया है, सर्वश्रेष्ठ दान अनाज का कहा जाता है। अनाज के दान का भी एक विधान होता है, ऐसा नहीं है कि आप जितना चाहें उठाकर दे दें, नहीं। कोई भी चीज का आप जब दान करें अनाज में तो उसकी मात्रा पर अवश्य ही ध्यान दें। मात्रा यह होती है कि आपके घर में जितने भी सदस्य हैं उनके हिसाब से सवा किलो का माप रखें। एक किलो चावल, ढाई सौ ग्राम उड़द की दाल, यह माप रखें और इस माप के द्वारा हर एक प्रत्येक सदस्य के अनुसार दान में, जैसे घर में चार सदस्य हैं तो एक व्यक्ति एक किलो चावल, ढाई सौ ग्राम उड़द की दाल, तो चार किलो चावल और सभी के हिस्से से तो एक किलो दाल, यह मात्रा इस तरीके से आप निकालें, यह विधान है। यह सर्वोत्तम दान, जिसे कि खिचड़ी का दान कहा जाता है, माना गया है। क्योंकि इस दिन को खिचड़ी के रूप में मनाया जाता है, किसी जगह पर पोंगल के रूप में मनाया जाता है और कहीं पर लोहड़ी के रूप में मनाया जाता है। इस त्योहार को पूरे देश भर में अपने अपने परंपरा और विधान के अनुसार मनाया जाता है। यह दिन अत्यंत शुभ माना गया है। यह त्योहार साल में एक बार आता है। इस त्योहार को बड़े ही उत्साहपूर्वक मनाना चाहिए। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि सूर्य भगवान उत्तरायण हुए हैं, मकर राशि में प्रवेश किए हैं। वैसे तो संक्रांति साल में बारह बार पड़ता है, लेकिन सूर्य भगवान शनि की राशि में जब प्रवेश करते हैं उस समय यह मकर संक्रांति का त्यौहार मनाया जाता है। मकर संक्रांति में सूर्य भगवान दक्षिणायन से उत्तरायण होते हैं। अब जब सूर्य भगवान उत्तरायण होते हैं तब तिल तिल करके दिन बड़ा होता जाता है और रात छोटी होती जाती है। ऐसी भी एक मान्यता है कि देवताओं का दिन आरंभ हो जाता है, क्योंकि इसी दिन से सारे त्योहार, सारा शुभ विवाह, सारे शुभ कार्य आरंभ हो जाते हैं। इसलिए भी इस दिन को अत्यंत शुभ माना जाता है। अब मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ कि इस दिन क्या-क्या वस्तुएं दान की जा सकती हैं।
किसी जरूरतमंद को भी दान करना अत्यंत शुभ होता है। इस दिन चूंकि सर्दी का समय है, इसलिए गर्म वस्त्र दान किया जा सकता है। यदि एक ही वस्तु को मात्रा चौदह रखी जाए तो वह और भी शुभ परिणाम देता है। दान में हल्के कंबल दान किए जा सकते हैं। अपने सामर्थ्य के अनुसार एक कंबल हो अथवा चौदह कंबल हो, यह आप अपने सामर्थ्य के अनुसार करें। कंबल का दान किया जा सकता है, गर्म कपड़ों का दान किया जा सकता है, स्वेटर, मोजे, इन चीजों का दान किया जा सकता है, बर्तन का दान किया जा सकता है, जूता है, चप्पल है, मग्गा है, बर्तन है, प्लास्टिक के डिब्बे हैं, बैठने वाला स्टूल है, पानी की बोतल है, गिलास है। यथाशक्ति मात्रा आप चौदह रखें और यथाशक्ति जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके दान करें। इस दिन का किया हुआ दान पूरे साल किया हुआ दान से भी ज्यादा पुण्य फलदायी माना गया है, इसलिए इस दिन दान अवश्य ही करें। गीता की जो पुस्तक आती है वह दान कर सकते हैं। भागवत गीता की जो पुस्तक होती है आप उसे दान कर सकते हैं। हनुमान चालीसा की जो किताब होती है उन्हें दान कर सकते हैं। चौदह लोगों को किताब बांट दें। दुर्गा चालीसा है, हनुमान चालीसा है, इस तरह की धार्मिक पुस्तकें भी आप बांट सकते हैं मकर संक्रांति के दिन। खाने पीने की वस्तुएं भी ज़्यादा से ज़्यादा दान करें। आजकल तो मार्केट में भी अच्छी अच्छी चीज़ें आ रही हैं। बच्चों के लिए टॉफ़ी है, बिस्किट है, चॉकलेट है, तिल के लड्डू हैं, गजक है, मूंगफली का मीठा गुड़ में जो बना होता है जिसे कि पट्टी कहा जाता है, वह आप दान कर सकते हैं। लैया के लड्डू होते हैं, उसे आप दान कर सकते हैं। यथाशक्ति दान करें। दो बातों का ध्यान रखें, इस दिन तेल का दान ना करें, तेल की जगह घी का दान करें जो कि अत्यंत उत्तम और शुभ होता है, और गाय का घी का दान करें, वह और भी शुभ माना गया है। और दूसरी चीज, सूखा तिल दान ना करें, मीठा तिल का दान करें। इन दो बातों का ध्यान रखें। आशा करती हूँ कि आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी होगी, यह जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अपने रिश्तेदारों को शेयर करें, मित्रों को बताएं, उन्हें भी बताएं, यह जानकारी दें, उन्हें भी शेयर करें, आसपास के लोगों को बताएं, जिससे कि वो लोग भी इस जानकारी का फायदा उठा सकें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जानकारी प्राप्त हो सके। कृपया वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट बॉक्स में।
सूर्य भगवान की जय हो अवश्य ही लिख दें। मेरा ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो कृपया वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन अवश्य ही दबाएं। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।